नवस्कारा निहांतिक स्वागाश दर्शक्रिन प्रेद्शने मांक यो और को स्रूइंख लावा आज और को वीडियो लिएर यहार माज उपस्तित भाई सकेको शुक्रिपे आ वीडियो लाई अंते समा हेरे दिनों हला यूचुब चैनलाए सब्सक्राइब गर्णों हाएको शाई नावारे सब्सक्राइब भनी करेदे कुला आज आ हामें वल्यूड रहल्यूड तरिकाले सुटिंग भाई रेकर एक नेपाले चलसीत्र को बारेबा थोरे चर्शेया गर देशम केही शाता अगी छाईंकन शुर्वाई को चलसीत्र एक्टर को हाल कर्ट्फर्णों मा छाईंकन भई रहे कोशा फ्लेम मा अवनेता प्रदीव खड़का अवनेतरी दोए दिव्यार्वाई माजीर आना सर्मा को मुख्य भुमिका रहे कोशा निर्माण पक्षले छाईंकन सेट मा कलाकार हरु को सहस्ता का लागी वैनिटी भैन उपलबदगर आये काशन शुटिंग मा कलाकार लाए उपलबदगर आये को यो वैनिटी भैन सायद नेपाल मा पहिलो शुरूवाथ होनो परचा रायज उसो हलिवड र बलिवड का चलाचित्र हरुमा रयग होने वैनिटी भैन एक्टर सलचित्र को लागी नेपाल मा पनी उपलबदगर आये कोशा फ्लिम का निवाथा थमन कुमार भंडारी का अनुशार उक्त वैनिटी भैन मा पांस देखिन साथ जाना समन बसन मिलचर यो सुविदा संपन बनी रहे कोशा फ्लिम का मुख्य अविनेता प्रदीबले टेक भाई को अवस्ता भाईक अन्ने समय मा एही वैन मा रहे रा तैरी गर नहीं प्राइग आशन बिशेस्त वैनिटी भैन फ्लिम को च्राइंकन का लागी महत्तो पुड़ मानी चा अपनो टेक नभाई का समय मा आराम करना, ड्रेस चेंज गरना, मेक अप, बाथरूम लगाईत का सुविदा का लागी यो वैन प्राइग अरीज बॉलिओड र हलिओड का कलाकार हुर ले हरेक फ्लिम को सुटिंग शेट मा अपनो परिशनल वैनिटी वैन प्राइग गरने तर नेपाल मा बने इसको प्रचवन खासे देखियेको छैना, बिसेस गरी आउट्डूर सुटिंग का लागी वैनिटी वैन एकडम प्रभाप कारी हुने गरेको छा, एक्टर सायंकन मा प्राइग वैको वैनिटी वैन नेपाल में तयार पारियेको हो, यू हमरू टीम ले ह पालचाले बनाएको वैनिटी वैन हो, इसलाई भाडामा दिनेगरी ने बनाएका हुन, निर्माता भंडारी ले वने, अन्ने फ्लिम मा पनी एसको प्रचवने विश्वास्च, राजन वुशाल को निर्देशमा बनी रहेको छाशीत्र एक्टर लाई आकास बराल ले लेके काहुन, फ्लिम मा प्रदीप दिव्यार आना सहीत, चर्शीत नायक रवास बलब कोईराला दिबदेप सुसिल सिटावला प्रदीप कुमार सौधरी लगायत का कलाकार हरुपो अफिने श, यो फ्लिम कातिक 25 गते लक्ष्मिपुजाक अप्सर पारेर प्रदर्शन मा उने त क्या फर्की सक्के काशन, उनले आफनो समय अनुशार सुटिंग शेडूल राकेरा सहजी करण गरीकोमार निर्मार टीम, निर्देशक्र निर्मात आलाई धन्य बात समे देखाशन